सबजी दाल के रेसिपी शेयर करने चाहरे हूं इसे बनाने के लिए मैंने तीन प्रकर दाल यूस किया और बहुत सरे सबजियां सबजियां आप अपने पसंद अनुसर चून सकते हैं ये एक बहुत हाईली निटूशियस डीश है सो लेट्स मूव तो मैं मस कीजें टू प्रिपेर सबजी दाल सबजी डाल बनाने के लिए मैंने लिए हैं 25 ग्राम मसूर डाल 25 ग्राम मूंग डाल और 25 ग्राम अरहर डाल डालों को हम तीन घंटे के लिए भीगो के रखेंगे सबजियों में हम लेंगे कुछ बेन्स एक गाजर 20 ग्राम हरा मतर एक फुल गोबी से चोटा सा हिस्सा काट करके उसे चोटे चोटे पीसिस में काट लेंगे और लेंगे कुछ बालक के पत्ते तो हम सारे वेजिटेबल्स को काट लिए हैं वेजिटेबल्स को एक बोल में शिट करके इसे साइड में रख देंगे इसके साथ लेंगे एक इंच आद्रक, एक इंच टिक दाल चिनी दो लॉंग, दो छोटी एलाची और आधा छोटी चमच जीरा जीरा, छोटी एलाची, लॉंग और दाल चिनी को हम एक मिनिट के लिए ड्राइ रोस्ट कर लेंगे और ड्राइ रोस्ट करने के बाद इसे ठंडा होने देंगे और उसके बाद इसे एक उखली में दरदरा पीस लेंगे अद्रक को हम ग्रेट कर लेंगे इन दोनों चीजों को हम त्यार रखेंगे आप हम गैस ओन करेंगे और उस पर आट दिन पॉट चढ़ाएंगे आट दिन पॉट में करीब देर मग पानी एड़ करेंगे पानी आप थोड़ा कम ज़दा एड़ कर सकते हैं अगर आपको दाल ज़दा थीक चाहिए तो कम पनी एड़ करें बरना थोड़ा जादा ही एड़ करें आप दाल में हम हिमालयान पिंग सॉल्ट स्वाद अनुसर एड़ कर देंगे भीगी हुई दाल को हम अच्छी तरह दोलेंगे और उसके बाद अर्दिन पॉट में एड़ कर देंगे एक तीहाई छुटी चमज हल्दी एड़ कर देंगे और इसके साथ अध्रक पेस्ट एड़ कर देंगे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे अब हम दाल को धाग देंगे और इसे बॉइल होने देंगे बॉइल करने के लिए हम फ्लेम को बढ़ा देंगे बिल्कुल हाई पर कर देंगे दाल उबल गया है आब हम धाकन को खोलेंगे और इसमें जो वेजिटेबल सम काट के राखे थे वो एड़ कर देंगे चमज से एक बार मिक्स कर देंगे अब दुबरा अर्देन पॉट को हम धाक देंगे और इसे एक बार उबाल आने देंगे उबाल आ जाने पर हम फ्लेम को बिल्कुल कम कर देंगे आब हम सबजी दाल को लो फ्लेम पर 20-25 मिनिन पाकने देंगे बीच में एक बार चमज से चला देंगे अब दुबरा ढग देंगे करीब 25 मिनित बाद हम दाल को चेक करेंगे ये देखिए दाल और सब्जी पूरी तरह पाक करके त्यार हो गया है ये देखिए इसमें मुझे पानी थोड़ा जादा लग रहा है तो इसे हम 2-3 मिनिट और पकाएंगे फ्लेम को हम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे 2-3 मिनिट और पकाएंगे तीन मिनिट बाद हम ढाक कन को खोलेंगे और ये देखिए हमारा सब्जी दाल का थीकनेस बिलकुल पाफेक्ट है अगर आपको दाल और थीक चाहिए तो अब शुरू में ही पानी थोड़ा कम एड़ करें आप हम दाल में जो ड्राई रोस्टेट मसाला पीस के रखे थे वो एड़ कर देंगे ये एड़ करने से दाल में बहुत ही अच्छा है खुश बुआता है अब इसके साथ हम एड़ करेंगे एक छोटा सा टमाटर इसे छोटे छोटे टुकरे में काट करके फिर एड़ कर देंगे दो बरी चमज धनिया पता छोटे छोटे टुकरे में काटके एड़ कर देंगे अब एक चमज घी एड़ कर देंगे और इसके साथ एक चमच गोर पाउडर एड़ कर देंगे ये आप्शिनल है आप इन सारे चीजों को सबसी दाल के साथ अच्छी तरह मिक्स कर देंगे अट दिन पॉट को ढग देंगे और फ्लेम आफ कर देंगे और सबसी दाल को ऐसी ढगे हुए 15 मिनित रखेंगे इसके अंदर का गरम टेमपरेचर में टमाटर बग जाएगा 10 मिनित बार डाल को टेबल पर ले आए आप ये डाल सार्ब करने के लिए बिलकुल त्यार है ये देखिए हमारा डाल कितना अच्छा बना है ये बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही निट्रिशियस है और बहुत ही स्वादेश्ट है इसे गरम-गरम चाब या रोटी के साथ सार्ब करें और बड़े सुकुन से खाए आप बेशक उपर से थोड़ा सा घी और एड़ कर सकते हैं तो दोस्तों ये था मेरा आज का सात्वीक सबजी डाल रेसिपी, इसे अपना किचेन में जरूर ट्राइ करें और अगर आपको अच्छे लगे तो मेरे चैनल को लाइक, श्यार और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकोल ना भूले तक ये वेरी मुच फूर विसिति को अपना किचेन